हेलो स्टूडेंट्स, आज हम रिवाइज़ करेंगे जो क्लास सिक्स्थ का चैप्टर सेकंड है, my self SHVETA. तो जो सेकंड चैप्टर है वो है कंपोनेंट्स ऑफ फूड। हमने ये कंप्लीट कर लिया है, जिसको कि आज मैं आपको कंप्लीट दोबारा रिवाइज़ करवा रही हूँ। तो देखिए कंपोनेंट्स ऑफ फूड क्या होता है। कंपोनेंट्स ऑफ फूड में क्या पढ़ेंगे हम, जो फूड के टाइप्स हैं वो क्या-क्या हैं, है ना। जो फूड के टाइप्स हैं वो फूड के टाइप है हमारी energy giving food, body building food and protective food. Energy giving food के अंदर कौन आता है? जो फूड आइटम्स हमें एनर्जी प्रोवाइड करवाते हैं उन्हें हम एनर्जी गिविंग फूड की कैटेगरी में रखते हैं, जैसे कि sugar, cereal, jaggery, oil, fat, starch, vegetable, dry fruit, ये सभी क्या हैं हमारे एनर्जी गिविंग फूड हैं, ठीक है। <clears throat> उसके बाद आते हैं body building food. Body building food में वो फूड आइटम्स होंगे जो हमारी ग्रोथ के लिए हेल्प करते हैं, जैसे कि milk, pulses, meat, egg, fish, ठीक है। ये सभी हमारे बॉडी बिल्डिंग फूड हैं। प्रोटेक्टिव फूड वो फूड होते हैं जो हमारी बॉडी को बचाते हैं बीमारियों से, उनके अगेंस्ट लड़ने में हमारी हेल्प करते हैं, जिनमें क्या आता है प्रोटेक्टिव फूड में साथ साथ जैसे विटामिन्स और मिनरल्स भी हम ऐड कर सकते हैं। तो वो क्या है हमारे milk, green leaf, leafy vegetables and fruits. तो कंपोनेंट्स ऑफ फूड हैं क्या, देखिए कोई भी ऐसा सब्सटेंस जो हम, अ, अ, मतलब हमारे ग्रोथ के लिए या हमारी लाइफ को मेंटेन करने के लिए ज़रूरी है, उसे हम क्या बोलते हैं, न्यूट्रिएंट बोलते हैं, ठीक है। तो यही जो न्यूट्रिएंट्स हैं इनको अलग-अलग फूड आइटम में पाया जाता है, अलग-अलग टाइप्स के। तो वो कौन-कौन से हैं हमारे, carbohydrate, fat, protein, vitamin, mineral, water, roughage, ठीक है। ये जो सेवन कंपोनेंट टाइप के जो न्यूट्रिएंट्स आप देख रहे हैं, यही क्या है हमारे कंपोनेंट्स हैं फूड के। तो कार्बोहाइड्रेट्स की स्पेशलिटी क्या है, कार्बोहाइड्रेट्स है एक ऐसा सोर्स जो एनर्जी गिविंग फूड जिसको हम बोल सकते हैं, जो हमें एनर्जी गिविंग फूड से मिलता है, ठीक है। ये एनर्जी का आइडियल सोर्स है, जिसको क्या, इसके अंदर क्या क्या किस चीज़ से मिलके बना है, कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, ठीक है। तो जो मेन दो कार्बोहाइड्रेट है वो है हमारे शुगर और स्टार्च। जो कंपोनेंट्स हैं कार्बोहाइड्रेट के, जो कॉमन सोर्स हैं वो है cereal, wheat, jaggery, potato, sweet potato, banana and grapes. इन सभी के अंदर क्या पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट्स पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद है फैट्स। फैट्स भी कार्बोहाइड्रेट की तरह ही एनर्जी का मेन सोर्स है। ये भी कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलके बना है। और इसमें जो हमारी डाइट होती है वो क्या होगी, बोथ जो हम प्लांट और एनिमल से लेते हैं, यानी बटर, घी, मिल्क, एग, फिश, ये सभी एग्जाम्पल्स हैं फैट के, है ना। ये हमारे एनिमल फैट के हैं। और जो प्लांट से हमें फैट जिन जो हम ले रहे हैं वो क्या है हमारा ऑयल जो हमें कोकोनट से मिल रहा है या मस्टर्ड से, ग्राउंडनट जिस चीज़ से भी हम ले रहे हैं, इसमें क्या होती है, हमारी फैट की फॉर्म में एनर्जी स्टोर हो जाती है बॉडी के अंदर। इसीलिए हम इसको और क्या बोल सकते हैं, इसलिए हम इसको बोल सकते हैं एनर्जी एनर्जी बैंक है मतलब एक टाइप से ये हमारा, ठीक है। उसके बाद है हमारे प्रोटीन्स। प्रोटीन्स क्या है, प्रोटीन बनते हैं छोटे छोटे जो यूनिट है नाइट्रोजन की, उनसे मिलके बनते हैं, ठीक है। उन कंपाउंड्स को, उनको हम क्या बोलते हैं, एमिनो एसिड बोलते हैं, जो जिसके अंदर क्या क्या होता है, कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। कुछ एलिमेंट सल्फर एंड फॉस्फोरस के भी पाए जाते हैं। और प्रोटीन इंपॉर्टेंट है हमारे फूड में किस चीज़ के लिए, हमारी बॉडी की ग्रोथ और रिपेयर के लिए, ठीक है। तो जो प्रोटीन है वो ऐसा मटेरियल है जो हमारी बॉडी की बिल्ड में हेल्प करता है, उसकी रिपेयरिंग में हेल्प करता है। और जो सोर्स हैं प्रोटीन के, एनिमल जो प्लांट से मिलते हैं हमें, वो क्या क्या है हमारे ग्राउंडनट, बीन, जो जितने भी सीरियल्स हैं, वीट, मेज़, पल्सेस, ठीक है। और जो एनिमल्स हैं, एनिमल्स से जो मिलने वाले सोर्स हैं वो क्या है हमारे, जो लीन मीट होता है यानी जिसमें फ़ैट नहीं होता वो वाला मीट, और फिश, एग, मिल्क, चीज़, ये सभी क्या है हमारे बॉडी बिल्डिंग फूड हैं। उसके बाद आता है विटामिन्स। विटामिन क्या है, हमारी को बहुत कम क्वांटिटी चाहिए विटामिन की, लेकिन इसकी जो इम्पोर्टेंस है वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि जो हमारी नॉर्मल ग्रोथ होती है, जो हेल्थ गुड हो, अच्छा विज़न हो, प्रॉपर डाइजेशन हो, हेल्दी टीथ, गम्स, बोन, सब के लिए क्या है विटामिन ज़रूरी होता है। और जो विटामिन है उसकी दो टाइप की कैटेगरी हैं, एक तो फैट सोल्यूबल विटामिन, एक water soluble vitamin. Fat soluble vitamin कौन से हमारे A, D, E and K, जो क्या होते हैं जिसके अंदर फैट में डिजोल्व होकर हमारी बॉडी में स्टोर करते हैं। जो वाटर सोल्यूबल विटामिन्स हैं वो हमारे कौन कौन से हैं, विटामिन सी एंड बी, ठीक है। ये वाटर जो बॉडी के में एब्जॉर्ब होंगे वो किसमें, वाटर के साथ डिजोल्व होंगे। तो विटामिन की टाइप्स देखिए, vitamin A, C, D, E, B one and K. Vitamin A हमें किससे मिलता है, मिल्क, एग, लीवर, सीरियल, इनसे मिलता है। और इसके बेनिफिट क्या है, जो आई प्रॉब्लम्स हैं वो नहीं होती। विटामिन ए अगर अगर आप अच्छे से खाएंगे, जो भी सेल की ग्रोथ होगी, डेवलपमेंट होगी, वो अच्छे से होगी और हमारी स्किन हेल्दी रहेगी। विटामिन सी जो है वो किस में पाया जाता है, जो भी खट्टे फ्रूट्स होते हैं आपके, सिट्रस फ्रूट्स जिनको हम बोलते हैं, strawberries, kiwi, guava, pepper, tomatoes, broccoli और स्पिनच, इनमें भी पाया जाता है, ठीक है। और ये क्या हेल्प करता है हमारी, जो हमारे बोन्स है, हमारे टीथ, गम्स है, ब्लड वेसल है, उनको सबके लिए बहुत ज़रूरी होता है विटामिन सी, ठीक है। विटामिन डी जो है वो किस में पाया जाता है, विटामिन डी का मेन सोर्स हमारा सनलाइट होती है, यानी जो सूरज की रोशनी हमें मिलती है। और इसका बेनिफिट क्या है, ये क्या करता है, हमारी बोन्स को स्ट्रेथनिंग देता है, यानी कि जो कैल्शियम है वो भी हमें इससे मिलता है जो बॉडी एब्जॉर्ब करती है।
ठीक है, विटामिन ई जो है वो कहाँ पाया जाता है? जो वेजिटेबल्स ऑयल्स हैं, नट्स है, ग्रीन लीफी वेजिटेबल है, इन सभी के अंदर क्या पाया जाता है? विटामिन ई। विटामिन ई एक एंटीऑक्सीडेंट है और ये क्या करता है, जो भी आपके रेड ब्लड सेल हैं उसकी इम्पोर्टेंस, उसकी हेल्थ की इम्पोर्टेंस के लिए बहुत ज़रूरी है। विटामिन बी वन कहाँ पाया जाता है? जो bread, cereal, pasta, lean meat, dried bean, soya food, peas, सब के अंदर जितने ग्रेन्स हैं सभी में विटामिन बी वन पाया जाता है, जो हमारे हार्ट के लिए, हमारी मसल, हमारे नर्वस सिस्टम प्रॉपरली फंक्शन काम करे उनके लिए इम्पोर्टेंट है। ठीक है, विटामिन जो के है वो कहाँ पाया जाता है? Lettuce, mustard green, parsley, romaine lettuce, spinach, broccoli, इन सभी के अंदर क्या पाया जाता है? विटामिन के पाया जाता है, जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है हमारे किसके लिए? बोन हेल्थ का। और जो भी आप ये बोल सकते हैं, जो आपके जैसे घाव भर जाता है, घाव अगर कोई हो जाए तो वो जल्दी भर जाए, उस चीज़ के लिए विटामिन के इम्पोर्टेंट है। ठीक है, उसके बाद आते हैं मिनरल्स। मिनरल क्यों इंपॉर्टेंट है? मिनरल में बहुत सारे मिनरल्स आते हैं, जैसे कि iron, iodine, calcium, sodium, potassium. तो जो आयरन है वो क्यों इंपॉर्टेंट है? आयरन क्या करता है? हीमोग्लोबिन बनाने में हमारी हेल्प करता है। ठीक है, और इसके मेन सोर्स क्या हैं? आयरन के बाजरा, रागी, एग्स और ग्रीन वेजिटेबल। जो आयोडीन है वो किस लिए इम्पोर्टेंट है? जो थायराइड हार्मोन है, जो थायरोक्सिन जिसको हम बोलते हैं, उसके प्रिपरेशन में हेल्प करता है। और इसका मेन सोर्स क्या है? सी फूड या फिर जो हमारा आयोडाइज साल्ट होता है वो। फिर है कैल्शियम। कैल्शियम क्यों ज़रूरी है? जो हेल्दी बोन्स और टीथ हैं हमारे, उसमें काम करता है। जो हमारी मसल्स हैं वो अच्छे से काम करें, स्ट्रोंग रहें। और कैल्शियम का सोर्स क्या है? मिल्क। मिल्क से बनने वाले जो प्रोडक्ट हैं, ग्रीन लीफी हरी पत्तेदार सब्जियां, जितने भी ग्राम्स हैं, चने और ये सभी, मीट, फिश, रागी, ये सभी कैल्शियम की कैटेगरी में आते हैं। ठीक है, फॉस्फोरस क्या है? फॉस्फोरस भी जो फॉर्मेशन होती है हमारी बोन्स की, हड्डियों की, दांतों की, उनके लिए ज़रूरी है। और फॉस्फोरस क्या कन्वर्ट करता है? कार्बोहाइड्रेट को एनर्जी में कन्वर्ट करने में हमारी हेल्प करता है। और इसका जो सोर्स है वो कहाँ है, क्या है? मिल्क, वेजिटेबल, बाजरा, रागी एंड नट्स। उसके बाद है रफेज। रफेज क्या है? रफेज एक ऐसा फाइब्रस मटेरियल जो प्रेजेंट होता है एनी प्लांट्स के अंदर और उससे मिलने वाले जो भी प्रोडक्ट हैं उसके अंदर, जैसे कि फ्रूट्स और वेजिटेबल्स। जो सोर्स है रफेज का वो फूड कौन सा है जिस जिसमें हम सैलड इंक्लूड कर सकते हैं, वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, जो हमारी स्किन के लिए मतलब साथ खाने के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्टर है। ठीक है, तो इसके काम क्या है रफेज के? देखिए, रफेज हेल्प करता है हमारी बॉडी में जो वाटर है उसकी रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है, है ना, उसको बनाए रखने के लिए। ये क्यों ज़रूरी है? क्योंकि इसकी जो नेचर होती है वो फाइब्रस होती है, यानी जो बॉडी में फाइबर चाहिए जो बहुत ज़्यादा पानी को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सकता है, ये उसके लिए हेल्पफुल है। ठीक है, हमारी बॉडी में पानी की कमी नहीं होने देता। इसी तरह से जैसे हम जो सैलड खाते हैं मोस्टली खीरा हो गया, पपीता हो गया, जिनमें पानी की क्वांटिटी ज़्यादा होती है, हम वो खाते हैं। ठीक है, उसके बाद है रफेज का दूसरा फंक्शन क्या है कि रफेज ज़रूरी है हमारी जो स्मूथ मूवमेंट है फूड की एलिमेंट्री कैनाल में, जो इजीली फ़ूड यानी डाइजेस्ट हो जाए उसमें हमारी हेल्प करता है। तो जो कॉन्स्टिपेशन हो जाता है जिसको कब्ज़ बोलते हैं, वो नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद आता है वाटर। जो ह्यूमन बॉडी है वो हमारी सेवेंटी परसेंट वाटर से बनी हुई है। तो जो बॉडी है उसको क्या चाहिए, अगर हम डेली क्लीन वाटर की सप्लाई हमारी बॉडी में होती रहेगी तो क्या होगा, हम बहुत सारी बीमारियों से बचे रहेंगे। तो ठीक है, तो हमें क्या करना चाहिए, आ, मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं कि हम कुछ वीक तक बिना फूड के तो रह सकते हैं, लेकिन पानी के बिना हम कुछ दिन से ज़्यादा नहीं रह सकते। इसीलिए हमारी बॉडी को पानी की बहुत रिक्वायरमेंट होती है। क्यों? बिकॉज जितनी भी केमिकल रिएक्शंस होती है हमारी बॉडी के अंदर, उन सब का मीडियम क्या है, वाटर ही है। यानी वाटर के थ्रू ही जितनी जो डाइजेशन का प्रोसेस है या और भी जो प्रोसेस है, केमिकल रिएक्शन जो होंगी बॉडी के अंदर, वो सभी वाटर की हेल्प से होंगी। जो भी न्यूट्रिएंट्स हम ले रहे हैं, न्यूट्रिएंट्स अभी हम पढ़ के आए हैं पीछे, ये सभी न्यूट्रिएंट्स ही थे, एज वेल एज जो वेस्ट मॉलिक्यूल होता है वो भी वाटर में ही डिजोल्व होके जाता है, ठीक है। और मेन कंपोनेंट जो है इसका वो क्या होता है, ब्लड। जितना ज़्यादा पानी पियेंगे उतना ज़्यादा क्या होगा, हमारी बॉडी में वाटर की क्वांटिटी अच्छे से बनी रहेगी। ये क्या करता है, जो बॉडी का टेम्परेचर है उसको मेंटेन करता है और रेगुलेट करता है। जैसे ज़्यादा गर्मी होगी तो लू वगैरह से बचने में हमारी हेल्प करता है, क्योंकि हमारा टेम्परेचर बॉडी का अच्छे से बना रहेगा अगर पानी क्वांटिटी हमारी बॉडी में सही होगी तो, ठीक है। It helps in the lubrication of joints. जो जॉइंट्स होते हैं जैसे एज के साथ क्या होते हैं, वीक होते जाते हैं, उस चीज़ में भी हेल्प करता है, ठीक है। जो डाइजेशन है उसमें हेल्प करता है और हमारे ब्लड को क्या करता है, प्योरीफाई करता है, ठीक है। तो आज के लेक्चर में मैंने आपको हाफ चैप्टर रिवाइज करवा दिया है। उसके बाद जो बचा हुआ हाफ चैप्टर है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में रिवाइज करेंगे कम्प्लीटली। तो एक बार दोबारा से मेनली देख लीजिए। हमारे जो फाइव जो सेवन कंपोनेंट्स थे न्यूट्रिएंट्स, वो कौन कौन से थे? Carbohydrate, fat, protein, vitamin, mineral, water and roughage. Carbohydrate और फैट क्या हैं हमारे एनर्जी गिविंग फूड हैं। जो प्रोटीन है, विटामिन है, मिनरल्स हैं, ये सभी क्या हैं, हमें क्या करते हैं, अलग अलग तरह से हमारी बॉडी को स्ट्रॉन्ग बनाने में हेल्प करते हैं। क्योंकि जो प्रोटीन है वो क्या करते हैं, हमारी बॉडी की रिपेयरिंग में, बिल्डिंग में, जिसको हम बॉडी बिल्डिंग फूड भी बोल सकते हैं, ठीक है। विटामिन क्या है, हमारी बॉडी में टू टाइप से जाते हैं, वाटर सोल्यूबल और फैट सोल्यूबल। इसके बहुत सारे टाइप्स आपने पढ़ लिए हैं, A C D E B one और विटामिन के। क्या क्या इनके सोर्सेज हैं इस टेबल में आप देख सकते हैं और क्या क्या उनके बेनिफिट्स हैं, ठीक है। आगे हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, thank you students.